जय श्री राम दोस्तों दोस्तों आप देख रहे हैं World Cricket Podcast. दोस्तों आज हम बात करेंगे ऐसे क्रिकेटरों के बारे में जिन्होंने अपनी चचेरी बहन, ममेरी बहन या फिर किसी रिश्तेदार से शादी की। आज मैं आपको बताऊंगा ऐसे पांच खिलाड़ियों के बारे में जिन्होंने अपने बहन से ही शादी कर ली। और जो मैं नंबर एक पर नाम बताऊंगा उसको सुनकर आप चौंक, क्योंकि वह एक भारतीय खिलाड़ी है। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप चाहते हैं इंडिया वर्ल्ड कप जीते तो वीडियो को लाइक जरूर करें। चलो दोस्तों, बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों नंबर पांच पर आते हैं पाकिस्तान के सईद अनवर। सईद अनवर पाकिस्तान के सलामी बल्लेबाज थे और उन्होंने 1996 में अपनी चचेरी बहन लुबना से शादी की थी। लुबना पेशे से एक डॉक्टर है। सईद अनवर की जिंदगी में काफी उतार चढ़ाव रहा है। साल 2001 में बीमारी के कारण उनकी बेटी की डेथ हो गई थी। और नंबर चार पर आते हैं shahid afridi, पाकिस्तान के स्टार ऑलराउंडर और बूम बूम अफरीदी के नाम से मशहूर इस खिलाड़ी ने अपनी ममेरी बहन नादिया से साल 2000 में शादी की थी और नादिया पेशे से डॉक्टर है और shahid afridi की चार बेटियां हैं। और अब नंबर तीन पर आते हैं बांग्लादेश के तेज गेंदबाज मुस्तफिजुर रहमान। मुस्तफिजुर रहमान ने अपनी ही चचेरी बहन सामिया परवीन से साल 2019 में शादी की। और नंबर दो पर आते हैं बांग्लादेश के मोसाडेक हुसैन। बांग्लादेश के उभरते हुए सितारों में से एक है मोसाडेक हुसैन और उन्होंने अपनी चचेरी बहन शर्मीन समीरा उषा से साल 2012 में शादी की और उनकी शादीशुदा लाइफ कुछ अच्छी नहीं रही। उनकी पत्नी ने उन पर प्रताड़ना और दहेज के आरोप लगाए। और अब बात करते हैं नंबर एक की, तो दोस्तों नंबर एक पर नाम आता है भारत के विस्फोटक बल्लेबाज Virendra sehwag का। दोस्तों सहवाग ने अपनी बचपन की दोस्त आरती से 2004 में शादी की। दोस्तों Virendra sehwag और आरती की लव स्टोरी किसी फिल्म से कम नहीं है। इनके रिश्ते में ट्विस्ट जब आया जब सहवाग के कजन की शादी आरती की बुआ से हो गई। इसके बाद दोनों ने बड़ी मुश्किल से अपने परिवार वालों को मनाया और 2004 में शादी कर ली। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना ना भूलें।